दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले एक बहुत ही औषधि गुणों से भरपूर फल के बारे में। इसको हम जंगल जलेबी, गंगा इमली, विलायती इमली आदि नामों से जानते हैं। आपने ज़रूर ही अपने बचपन के समय में खाई होंगी, जब आप अपने दादी नानी के यहाँ जाते होंगे और बगीचों में, बागों में घूमते होंगे तो आपने ज़रूर इसका स्वाद चखा होगा और बहुत ही स्वादिष्ट और लजीज होती है। तो हम आज आपको इसके इतने बेहतरीन गुण बताएँगे जो आप इसके गुणों को देखकर आप आश्चर्यचकित हो जाएँगे कि आप कहेंगे कि हम इस चीज़ को खा रहे थे और हमें इसके गुण पता ही नहीं थे। इसीलिए हमारे पूर्वज और गाँव के लोग कभी बीमार नहीं होते थे, क्योंकि उनके पास बहुत सारी चीज़ें खाने को नहीं थी, मक्खन, मलाई, लेकिन उनके पास औषधि गुणों से भरपूर ऐसे फल थे, ऐसी सब्ज़ियाँ थीं जिससे उनके शरीर में कोई बीमारी होती ही नहीं थी और शरीर में उनके किसी भी तरह की कमी नहीं होती थी और उनका शरीर पूरी तरह पोषक तत्वों से भरपूर रहता था। तो अब हम बात करेंगे कि अगर आप जंगल जलेबी का सेवन करते हैं तो इसके फलों में कितनी विटामिन होती है। दोस्तों, इसमें प्रोटीन, वसा, कार्बोहाइड्रेट, कापर प्रचुर मात्रा में होती है। अगर आप जंगल जलेबी का सेवन नियमित करते हैं तो आपकी लीवर की समस्या जड़ से ख़त्म हो जाएगी, आंतों की समस्या जड़ से ख़त्म हो जाएगी, पेट के सभी रोग, आपको पेट में किसी भी तरह की प्रॉब्लम है, जंगल जलेबी का सेवन नियमित कीजिए, आपके पेट की सभी समस्याएँ जड़ से ख़त्म हो जाएँगी। दोस्तों, इसके बाद एक और इसका बेहतरीन फ़ायदा है चर्म रोगों में। अगर आप स्किन से संबंधित किसी भी तरह की समस्या में परेशान हैं तो आप जंगल जलेबी का सेवन ज़्यादा से ज़्यादा करें, आपको बहुत ही फ़ायदा मिलेगा। क्यों? क्योंकि दोस्तों, इसमें एक अमृत के समान गुण होता है, सल्फ़र पाया जाता है। सल्फ़र में ऐसा गुण होता है, अगर सल्फ़र से आप स्नान करते हैं तो स्किन संबंधित जटिल से जटिल रोग, त्वचा से संबंधित सिरोसिस, एक्जिमा, जो भी जटिल चमड़ी से संबंधित रोग हैं वो सभी जड़ से ख़त्म हो जाते हैं। जंगल जलेबी का सेवन बहुत ही लाभकारी। अगर आपको शुगर की समस्या है तो आप जंगल जलेबी के पेड़ की छाल ले लीजिए और उस छाल का पाउडर बनाकर काढ़ा रख लीजिए और उसका एक चम्मच काढ़ा बनाकर एक कप में नियमित सेवन कीजिए। आपका शुगर धीरे धीरे कर कर एक से दो महीने लगातार पीजिए, सारा शुगर की समस्या जड़ से ख़त्म होने लग जाएगी, जो पुराना से पुराना शुगर होगा। अगर आपको दस्त आ रही है तो आप दस्त में भी इसका बहुत ज़बरदस्त फ़ायदा है। आप जंगल जलेबी के छाल, तने की छाल ले लीजिए और छाल को उबाल कर दो बार दिन में पीजिए, आपकी दस्त पूरी तरह जड़ से ख़त्म हो जाएगी। पहले दिन से ही बहुत ज़बरदस्त आराम मिलेगा। दोस्तों, अगर आपके घर में कोई भी बहुत ज़्यादा नशा करता है, उसको स्मोकिंग, धूम्रपान या ड्रिंकिंग नशा करता है तो दोस्तों इसमें प्राकृतिक रूप से सल्फ़र पाया जाता है। अगर इसकी छाल का पाउडर बनाकर उस व्यक्ति को दिया जाए तो उसकी नशे की लत हमेशा के लिए जड़ से ख़त्म हो जाएगी। तो दोस्तों है ना इसके कितने ज़बरदस्त फ़ायदे। प्रोटीन, वसा, कार्बोहाइड्रेट, कापर, प्रचुर मात्रा में मिनरल्स और विटामिन इसमें पाए जाते हैं, जो हमारे शरीर को मजबूत और शक्तिशाली बनाता है। तो दोस्तों आपको अगर ये जानकारी अच्छी लगी हो तो और आप इस फल का सेवन तुरंत आज से ही शुरू कर दीजिए, क्योंकि ये खजानों की खान है, अमृत की तरह ये फल है। इससे चर्म रोग संबंधित सहित पेट की सभी बीमारियाँ, लीवर, आंत, कफ, सभी बीमारियों में ज़बरदस्त फ़ायदा पहुँचाने वाला ये फल है। तो दोस्तों आप इस वीडियो को नीचे लाल रंग का सब्सक्राइब का बटन है, प्लीज़ अभी दबा लीजिए और बेल आइकन की घंटी को भी प्रेस कर लीजिए। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी है तो प्लीज़ प्लीज़ आप लोगों से निवेदन है, अपने इस सनातन हेल्थ सल्यूशन चैनल को, ये आपका चैनल है और इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और इससे जुड़िए। आप जो कहेंगे, जैसा कहेंगे, जो जो जानकारी चाहते होंगे हम आपको देंगे। तो आप प्लीज़ अभी लाल रंग की सब्सक्राइब का बटन है उसको दबा लीजिए और घंटी को भी दबा लीजिए। इससे क्या होगा, आप जो भी नई वीडियो आएगी आपको मिलती रहेगी। दोस्तों ज्ञान हमारे जीवन में बहुत ज़रूरी है, वो चाहे अच्छा हो या बुरा। बुरा ज्ञान अगर हमें हो, पता होगा तो हम उन बुराइयों से बचेंगे और अच्छा ज्ञान हमें पता होगा तो हम अच्छाइयाँ दूसरों तक पहुँचाएँगे। तो हमें ज्ञान हर चीज़ का होना चाहिए, बुरी चीज़ों का भी और अच्छी चीज़ों का भी। बुरी चीज़ों से हमें बचना है और अच्छी चीज़ों को हमें अपनाना है। तो दोस्तों इस वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.